नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Indias vehicle पर। अगर आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। हाँ, यहाँ पे आपको पावर स्टीयरिंग पंप और हाइड्रोलिक पंप काफ़ी अच्छे क्वालिटी इम्प्रूवमेंट के साथ आपको देखने को मिलेगा, जो कि साथ में ही डिज़ाइन किया हुआ है, मेंटेनेंस के लिहाज से काफ़ी अच्छा है। वहीं यहाँ पे एडिशनल फीचर में आपको ऑक्सिलरी वाल्व ऑपरेट करने के लिए सीट के राइट साइड में ही अलग से दिया हुआ है, जो कि और ट्रैक्टरों में यह सिस्टम नहीं आता है। और साथ में ही यहाँ पे आपको हाइड्रोलिक और ऑक्सिलरी वाल्व ऑपरेट करने के लिए यहाँ पे देखने को मिलेगा। वहीं यहाँ पे आपको टू लीवर के साथ इसका ADDC मिलेगा, जो कि मल्टी फंक्शनलिटी के साथ यहाँ पे डेप्थ एंड ड्राफ्ट कंट्रोलर दिया हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा क्वालिटी का दिया हुआ। वहीं नई टेक्नोलॉजी के साथ यहाँ पे आपको ढाई किलोवाट का काफ़ी हैवी ड्यूटी सेल्फ मिलेगा, जिससे ट्रैक्टर काफ़ी इजीली स्टार्ट हो जाता है और इसमें काफ़ी मेंटेनेंस कम आता है। और यहाँ पे हाइड्रोलिक फिल्टर आपको देखने को मिलेगा। वहीं फ्रंट टायर साइज की बात की जाए तो यहाँ पे आपको छः सोलह का काफ़ी बड़ा सा अपोलो का टायर प्रोवाइड किया हुआ है, जिसकी ग्रिप काफ़ी अच्छा है। वहीं रियर टायर साइज की बात की जाए तो इसमें आपको अपोलो का ही तेरह छः अट्ठाईस का काफ़ी अच्छे हैवी ड्यूटी टायर प्रोवाइड किया हुआ है और यहाँ पे काफ़ी रिम को अच्छे तरीके से हैवी ड्यूटी में डिजाइन किया हुआ है। वहीं इसकी स्टीयरिंग की बात की जाए तो इसमें आपको हैवी ड्यूटी रोड और काफ़ी अच्छे शील्ड के साथ इसमें सिंगल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग देखने को मिलेगा, जो कि टर्निंग रेडियस इस ट्रैक्टर में काफ़ी अच्छा है, जो कि कम समय में। वहीं इसकी इंजन की बात की जाए तो यह ट्रैक्टर तीन सिलेंडर चौंतीस एच पी सत्ताईस सौ अस्सी सी सी अठारह सौ R P M Bosch company inline pump के साथ आता है, जो कि काफ़ी heavy duty Bosch company design करती है पंप को, जिससे ट्रैक्टर में काफ़ी ज़्यादा ताकत बढ़ जाता है। वहीं इस ट्रैक्टर में आपको यहाँ पे वाटर सेपरेटर भी प्रोवाइड किया हुआ है, जो कि बरसात के दिनों में काफ़ी अच्छा वर्क करता है और डीजल से पानी को अलग करता है। वहीं यहाँ पे आपको काफ़ी बड़ा सा रियर मिरर देखने को मिलेगा, जिससे आप पीछे देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको बोनट पे आर एक्स सीरीज़ में यह ट्रैक्टर आता है तो उसका देखने को मिलेगा। और साथ में यहाँ पे आपको Sonalika Di 734 RX का बैजिंग देखने को मिलेगा। वहीं यहाँ पे पार्किंग लाइट और इंडिकेटर लाइट को काफ़ी बढ़िया तरीके से इम्प्रूवमेंट के साथ डिजाइन किए हुए है। और साथ में यहाँ पे आपको ऑयल इमर्ट डिस्क ब्रेक का स्टिकर देखने को मिलेगा, क्योंकि यह tractor oil immersed disc brake के साथ आता है। वहीं इसकी ब्रेक पैडल की बात की जाए तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे तरीके से सस्पेंडेड तो नहीं बट नॉर्मल ब्रेक पैडल मिलेगा, जो कि यह tractor fully oil immersed disc brake के साथ इसमें प्रोवाइड करती है। वहीं इसकी क्लच की बात की जाए तो इस ट्रैक्टर में आपको सिंगल फ्रिक्शनल प्लेट के साथ आपको क्लच देखने को मिलेगा जो कि सिंगल क्लच के साथ इस ट्रैक्टर में आता है और इसकी प्लेटफॉर्म चढ़ने के लिए काफ़ी अच्छे तरीके से कंपनी ने डिज़ाइन की हुई है। वहीं इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात की जाए तो अपने श्रेणी में काफ़ी अच्छा सा बड़ा सा पचपन लीटर का यहाँ पे फ्यूल टैंक प्रोवाइड किया हुआ है और साथ में ही यहाँ पे पावर प्लस और आर एक्स का स्टिकर देखने को मिलेगा और साथ में यहाँ पे इंजन का स्पेसिफिकेशन आपको सामने में देखने को मिलेगा। वहीं इसकी गियर बॉक्स की बात की जाए तो इसमें आपको सेंटर शिफ्ट गियर बॉक्स देखने को मिलेगा, जिससे आप एट फॉरवर्ड और टू रिवर्स गियर यूज़ कर सकते हैं और गियर इस ट्रैक्टर में लगाना काफ़ी इजी है। वहीं इसकी डैशबोर्ड की बात की जाए तो इसमें आपको एनालॉग और डिजिटल का मिक्सअप देखने को मिलेगा, जिसमें आपको आरपीएम मीटर कितने घंटे ट्रैक्टर चली है, टेम्परेचर मीटर, बैटरी इंफॉर्मेशन और भी मल्टी फंक्शनलिटी आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे power steering है तो काफ़ी अच्छा सा ग्रिप दिया हुआ है हैंडल में। वहीं इसकी पीटीओ की बात की जाए तो आपको इसमें सिक्स स्पाइल के साथ 540 चक्कर साढ़े इक्कीस एच पी का आउटपुट के साथ पीटीओ मिलने जा रहा है। और साथ में यहाँ पे हिच को काफ़ी मजबूती के साथ कंपनी ने डिज़ाइन की हुई है, जो कि काफ़ी बड़ी। यहाँ पे आपको थ्री लिंकेज के साथ काफ़ी अच्छे सेंसिंग यहाँ पे प्रोवाइड की हुई है सोनालिका ने, जो कि काफ़ी अच्छा वर्क करता है। और ये रहा इसका थ्री लिंकेज के साथ एडीडीसी और यहाँ पे आपको सिंगल ऑक्सिलरी वॉल्व इसमें मिलने जा रहा है। कुछ इस तरह से आपको इसमें देखने को मिलेगा इसका हैवी ड्यूटी हाइड्रोलिक, जो कि आपको काफ़ी अच्छे तरीके से लिंकेज के साथ इसमें देखने को मिलेगा। और इसकी उठाने की क्षमता की बात की जाए तो इसमें आपको 2000 केजी प्रोवाइड किया हुआ है। वहीं सीट में आपको यहाँ पे दो लीटर का बोतल होल्डर देखने को मिलेगा और एडजस्टेबल सीट इसमें आता है। और साथ में यहाँ पे बात की जाए तो आपको सेफ्टी के लिए काफ़ी बढ़िया तरीके से रिफ्लेक्टर प्रोवाइड किया हुआ है। और साथ में यहाँ पे 12 वोल्ट का एडिशनल सॉकेट दिया हुआ है और यहाँ पे आप ऑयल डाल सकते हैं। कुछ इस तरह से आपको साइड में लेफ्ट के आपको देखने को मिलेगा इसका पीटीओ ऑपरेटेड गियर। और यहाँ पे आपको एक एडिशनल टूल बॉक्स मडगार्ड में लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिलेगा। वहीं डैशबोर्ड के बगल में ही आपको यहाँ पे पार्किंग लाइट और इंडिकेटर लाइट और हेडलाइट को स्विच ऑपरेट करने को देखने को मिलेगा और साथ में यहाँ पे आपको काफ़ी बढ़िया है। वहीं इसकी हाइड्रोलिक लिंकेज की बात की जाए तो इसकी क्वालिटी काफ़ी इम्प्रूव की है और इसकी डिज़ाइन भी काफ़ी और ट्रैक्टरों से अलग प्रोवाइड इसमें किया हुआ है। ये था रिव्यू आज का Sonalika 734 D I R X का। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि सबसे पहले वीडियो आप तक पहुंच।